तो गाइज हमारे एक सब्सक्राइबर है जिन्होंने मुझसे यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस पूछे हैं एंड वो इनका आंसर चाहते हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना आपके लिए एक वीडियो बना दिया जाए, because बहुत सारे लोगों का हो सकता है सेम क्वेश्चन होगा। तो चलिए देखते हैं कौन से क्वेश्चंस है एंड इनका क्या जो है वो मैं आपको जवाब देता हूँ। उससे पहले अगर आप अपने घर पे या फिर ऑफिस पे जियो का air fiber कनेक्शन लगवाना चाहते हैं तो सिंपल से आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पे आप लोगों को क्लिक करना है एंड वहां पे आपको अपना सारा डिटेल्स वगैरह डालना है एंड एड्रेस वगैरह डाल के आपको जो है जियो के air fiber को बुक करना है। बुक करते ही बहुत ही जल्दी आपका कनेक्शन यहाँ पे लग जाएगा, because हमारा यहाँ पे कॉन्टैक्ट है डायरेक्ट जियो की टीम से, इसी कारण से हमारे लिंक से अगर बुक करते हो तो यहाँ पे आपका काम थोड़ा सा जल्दी होगा। कहीं तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो कि जियो के air fiber से रिलेटेड ये क्वेश्चन है एंड यहाँ पे लिखा हुआ है सबसे पहला question, after six months bill pay करना पड़ेगा, मतलब अगर मुझे कोई महीना पे रिचार्ज नहीं करना हो वो वाला सिस्टम है क्या, और रिचार्ज करना भी पड़ेगा एज अ पोस्टेड सिस्टम। तो मैं इसके बारे में चलिए आपको बता देता हूँ। तो गाइज जियो का air fiber का सिस्टम कुछ इस तरह से है कि वो postpaid है एंड postpaid है तो उस समय जो है वो आपको बिल जनरेट होता है एंड जो है सिक्स मंथ जब खत्म हो जाएगा तो एवरी मंथ आपका बिल जनरेट होगा एंड आपको हर मंथ पैसा पे करना ही होगा। ऐसा नहीं होगा कि आप बीच में रोक दिए एंड आप एक महीना यूज़ नहीं किए, ये हमेशा चलता ही रहेगा एंड आपको हर मंथ इसका बिल पे करना होगा। तो इस तरह से इसका सिस्टम चलता है। तो इसमें रिचार्ज ना करना या करना का कोई ऑप्शन नहीं है, आपको पेमेंट करना ही पड़ेगा, ठीक है, बीच में इसको रोक नहीं सकते, ऐसा कुछ भी ऑप्शन यहाँ पर नहीं दिया गया है। दूसरा क्वेश्चन है कि set top box wireless connection होता है क्या, टीवी ग्राउंड फ्लोर पे है और अगर राउटर फर्स्ट फ्लोर पे है तो कनेक्ट होगा? तो भाई साहब इसकी बात कर रहे हो ना आप, जियो का जो set top box है इसमें आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, आप इसको लैन से भी कनेक्ट कर सकते हो, यहाँ पे लैन का पोर्ट दिया गया है देख सकते हो, एंड ये वाईफाई से भी कनेक्ट हो जाता है, तो टेंशन की बात नहीं है। अगर आपका वाईफाई राउटर आपके मतलब जहाँ आपका set top box है वहाँ से दूर है, टीवी से दूर है, तो कोई भी दिक्कत नहीं है, वाईफाई से कनेक्ट हो जाएगा। बस देख लेना रेंज किस तरह से आ रहा है, रेंज अच्छा होगा तो स्पीड अच्छी मिलेगी एंड स्पीड अच्छी मिलेगी तो आप फोर के तक कंटेंट एंजॉय कर सकते हो, because ये फोर के set top box है, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे हो जाता है। बात करें तो ओल्ड टीवी है, स्मार्ट टीवी नहीं है, तो क्या उसमें कनेक्ट होगा एवी सिस्टम से, रेड येलो वाइट वाला वायर, ठीक है। आप जरूर इस वाले टीवी की बात कर रहे हो, अगर इसकी बात नहीं कर रहे बट फिर भी इस वाले टीवी में भी कनेक्ट हो जाए आपका जियो वाला set top box. बस इसके लिए एक कनेक्टर लगता है H D M I to A V वाला, तो उससे ये कनेक्ट हो जाता है, ठीक है। मैं ऑलरेडी कनेक्ट किया हुआ हूँ एंड इसके ऊपर वीडियो भी बनाया मैंने एंड इसको मैं बहुत टाइम तक यूज़ किया था, लगभग एक साल या डेढ़ साल इसको मैंने यूज़ किया था। अभी टीवी ख़राब हो गया है तो इसको यहाँ पे छोड़ दिया गया है स्टोर रूम में, बाकी ये काम करता था, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है इस पुराने वाले टीवी को भी, डब्बा टीवी को भी आप स्मार्ट टीवी बना सकते हो जियो set top box का यूज़ करके, because उसमें नेटफ्लिक्स वगैरह, अमेजॉन प्राइम वगैरह सब कुछ रहता है, तो ये एक स्मार्ट टीवी बन जाएगा। भाई आपके सभी सवाल का जवाब दे दिया मैंने। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना एंड अगर आपको jio air fiber का न्यू वाला कनेक्शन लगवाना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, वहां से जाके आप बुकिंग कर सकते हो एंड आपको यहाँ पे आपके घर पे jio air fiber का कनेक्शन लगवा दिया जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।